नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि यदि मंगल प्रथम स्थान में है तो इसको जो मिलने वाले परिणाम होंगे वो किस प्रकार के हो सकते हैं। वह परिणाम शुभ होंगे, अशुभ होंगे, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मंगल हर स्थान में किस प्रकार से परिणामी हो सकता है उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद ज़रूर लीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मंगल प्रथम भाव में किस प्रकार से परिणामी हो सकता है। जैसे कि आप देख सकते हो, ये जो कुंडली में जिस स्थान में मंगल दिखाया गया है उसे ही प्रथम स्थान या फिर इसे लगन स्थान भी कहा जाता है। तो अगर मंगल अगर लगन स्थान में है तो किस प्रकार से परिणाम करता है। मंगल जो ग्रह है यह शक्ति, साहस, शौर्य, पराक्रम का कारक ग्रह माना जाता है और वह जिस स्थान में जाता है उस स्थान में उनके मतलब मंगल के जो भी यह गुण है उसी को दर्शाता है। अब यह जो गुण है वह स्थानों के अनुसार विधायक या फिर विघातक भी देखे जा सकते हैं। तो यदि मंगल प्रथम भाव में है तो जो व्यक्ति होते हैं वह ऊंचे कद के होते हैं, काफ़ी रुबाबदार होते हैं और थोड़ा सा गुस्सा इन्हें जल्दी आ जाता है, उग्र रूप के देखे जाते हैं। इनकी जो आंखें होती है वह थोड़ी सी लाल देखी जाती है। स्किन का जो टेक्सचर होता है वो भी थोड़ा सा लाल देखा जाता है। इन्हें गुस्सा काफ़ी जल्दी आता है और शक्ति पर इन्हें काफ़ी ज़्यादा आत्मविश्वास होता है। मतलब कोई भी अगर काम करना है तो शक्ति के आधार पर काम करते हैं। मतलब पहले काम इसके बाद में विचार, मतलब कोई भी काम करना है तो पहले एक्शन करते हैं, पहले कृति करते हैं, उसके बाद उसके संदर्भ में विचार करते हैं। अपनी बात दूसरों से मनवाने में ये काफ़ी आगे दिखाई देते हैं। अत्यंत महत्वाकांक्षी होते हैं। आत्मविश्वास, उत्साह इनमें बहुत ही अच्छा देखा जाता है। किसी भी संकट को कभी भी नहीं डरते। किसी भी प्रकार के अगर ऑब्स्टेकल आ जाए तो कभी नहीं डरते। ये बात इनमें बहुत ही अच्छी देखी जाती है। कोई भी काम करना है तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, मतलब आगे पीछे नहीं देखते। यह भी नहीं देखते कि अगर वो काम काम से उन्हें फ़ायदा होने वाला है या फिर नुकसान होने वाला है। अगर इन्होंने कोई भी काम ठान अपने मन में ठान लिया तो उसे वो पूरा कर कर ही छोड़ते हैं। तो यह बात इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। अडेल टट्टू होते हैं लेकिन मेहनती भी काफ़ी अच्छी देखी जाती है। कॉन्फिडेंस लेवल इनमें बहुत अच्छा देखा जाता है। थोड़ा सा उग्र रूप कभी-कभी धारण कर लेते हैं। कभी-कभी यह भी देखा जाता है कि आगे पीछे का विचार न करते हुए अपना काम सिद्ध करना इन्हें काफ़ी अच्छी तरीके से आता है। अगर घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। यह जो भाव है इनमें बहुत अच्छा देखा जाता है और इसी वजह से मैं जो भी करूँगा वो सही करूँगा और वो सही ही होगा, इसी भाव में यह जो व्यक्ति है वो काफ़ी देखे जाते हैं। लेकिन एक बात तो तय है, यह जो व्यक्ति होते हैं वो मेहनती हो-, होने के कारण और एक्शन ओरिएंटेड होने के कारण जीवन में काफ़ी जल्दी यशस्वी हो-, होते हुए देखे जाते हैं। अपघात के रूप से अगर देखा जाए तो यह जो व्यक्ति या फिर यह जो मंगल होता है वो थोड़ा एक्सीडेंट प्रोन देखा जाता है। जिस किसी व्यक्ति के प्रथम भाव या फिर लगन भाव में मंगल है और उसके साथ पाप ग्रह युक्त अगर मंगल है तो उनको अपघात होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिक शॉक, कटना, छिलना या फिर शस्त्राघात, इस प्रकार की फल देखे जाते हैं। इस प्रकार का जो योग होता है यह योग उनके पत्नी के लिए भी अशुभ फलदायी देखा जाता है। अगर अष्टम स्थान में या फिर षष्ठ स्थान में शनि है और लगन भाव में अगर मंगल है तो वह शारीरिक व्यंग भी दे सकता है। पाप ग्रह युक्त मंगल जो हेल्थ होती है, स्वास्थ्य होता है, वह ठीक नहीं रखता। ऐसे जो व्यक्ति होती है वो पित्त प्रकृति के देखे जाते हैं। इन्हें सिर दर्द या फिर इनके चेहरे पर किसी प्रकार की निशानी भी देखी जाती है। लेकिन करियर के लिहाज से अगर देखा जाए तो यह जो मंगल हो है, यह मंगल अधिकार योग काफ़ी उत्तम रूप से देता है। एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज़ इस व्यक्तियों में काफ़ी अच्छी देखी जाती है। इस प्रकार का मंगल अगर स्त्री के कुंडली में भी है तो भी यह जो गुण दर्शाए, यह गुण उनमें काफ़ी ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो दोस्तों, ये था अगर लगन भाव में या फिर प्रथम भाव में मंगल है तो उसके मिलने वाले परिणाम। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने इसका अनुभव किस प्रकार से लिया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।